धंब दीप पकास उत्सब या धंब दीप दान उत्सब या दिपावली या दिवाली पर जो लोग होते हैं उनमें एक आम प्रचन होता है जुवा खेलने का, गैंबलिंग का, तास खेलने का यानि के वो अपने जो पैसे हैं उनको दाप पे लगाते हैं और तास के पत्ते फैके जाते हैं या गोटियां फैकी जाती है या सक लगाई जाती है और वो बिना कमाए ही दूसरे पक्ष को मिल जाती है या नहीं भी मिलती यानि के लॉस भी होता है और बेनिफिट भी होता है जो बहुती ज़्यादा खतना किसीती है ये लगबग पूरे भारत में दिपावली पे इसको एक शगुन के रूप में माना है शगुन का मतलब है मंगलकारी और अच्छा माना है कहते हैं कि उस दिन जुवा खेलना, गेंबलिंग करना अच्छा होता है, सुब होता है जो पकास दिया जा रहा है, प्रकास दिया जा रहा है, वो धम का दिया जा रहा है और जो भग्नवान बुद्ध हैं या उनके सिस्सें हैं, जितने भी भिक्कू हैं वो लगाता तीन सो पैश्र दिन धम दीप प्रकास देते हैं यहां जो जुए का नाम है पाली भासा में उसको बोलते हैं धुतांग और धुतांग को बाद में धुरुत किया गया धुतांग को बाद में धुरुत किया गया धुतांग को ही धुरुत किया गया धुतांग को ही धुरुत किया गया और धुरुत को बाद में जुवा बताया गैंबिलिंग बताया गया basically धुतांग का मतलब gambling जुआ या धुरूत नहीं है धुतांग का मतलब है जो विपस्थना की जतने भी नियम है जो विन्य के नियम है उनको धुतांग बोलते हैं यानि कि जब आप धम का प्रिकास लेंगे उस खास अमावस्या को या 35 दिन में कभी भी तो आपको धुतांग के नियमों का पालन पहले करना पड़ेगा, धुतांग आपको पिले करना पड़ेगा, खेलना पड़ेगा या रखना पड़ेगा. चूंकि यह विपस्ना करने की अवशक प्रिकरिया है धुतांग, इसलिए जब पूरा का पूरा धमी खराब हुआ और बदला गया तो धुतांग का क्या करें? तो दुतांग को त्यूंकि दुतांग विने के नियम है और धम के नियम है तो दुतांग को धुत में बदला और धुत को धुत किडिया से कीड़ा से और धुत कीड़ा या धुत गेम को बदला जो आपने देखा होगा जिसको चौपड बोलते है या चौपड में और धुत कि पिलने का या गेंब्लिंग का कोई प्रिचन कभी नहीं रहा। अगर होता तो त्रिप्टक साहिते में जरूर कहिना चभी होता. यह बहार का आया हुए है यहां गेंबलिंग जो से गंदा काम है किसी आदमी की मेहनत को किसी आदमी का जो फल है या उसका जो धान है उसको बिना मेहनत के दाव लगा के उसको उकसा के या उसको चड़ा के और चल कपड से उसको अपने हिस्से में कर लेना और अगर वो देने को राजी ना हो तो फिर वहाँ लड़ना ये सब सबसे घटिया पापों में आता है, सबसे बेकार चीज में आता है, इसलिए इसको धुरुत नाम बोला गया, क्योंकि धुतांग बहुत अच्छा नाम था, धुतांग बहुत अच्छा काम था, और ये एक धम प्रिकास उसब का, या धम दीबदान उसब का, या धम सीखने का स सबसे पहला विनय का नियम था। इसलिए जब भी आपका भी दिपाली खिलें तो उस पे जुआ ना खिलें। बलकर धम दी प्रकास में धम को सीखें और धम को सीखें धम के जो धोतांग के नियम हैं, जो विनय के नियम हैं उनकी पैक्टिस करें। धन्यवाद। अजय को सीखें, बलकर विनयवाद।